इस वीडियो में हम आपको बताएंगे अमिताभ बच्चन की 10 बेहतरीन फिल्में, तो जानने के लिए बने रहिए इस वीडियो के आखिर तक। नमक हलाल। नमक हलाल एक एक्शन कॉमेडी फिल्म है जो कि उन्नीस सौ बयासी में रिलीज की गई थी। इस फिल्म में अमिताभ बच्चन के साथ शशि कपूर और स्मिता पटेल ने काम किया था। इस फिल्म ने उस वक्त में 12 करोड़ रुपए कमा लिए थे, जो कि आज की डेट में एक सौ उनहत्तर करोड़ के बराबर हैं। शराबी। शराबी एक ड्रामा फिल्म है जो कि उन्नीस सौ चौरासी में रिलीज की गई थी। इस फिल्म में अमिताभ बच्चन के साथ जया प्रदा और प्राण ने काम किया था। इस फिल्म का बजट साढ़े चार करोड़ रुपए का था। इस फिल्म ने उस वक्त साढ़े सात करोड़ रुपए कमा लिए थे, जो कि आज की डेट में सतासी करोड़ रुपए के बराबर हैं। त्रिशूल। त्रिशूल एक ड्रामा फिल्म है जो कि उन्नीस सौ अठहत्तर में रिलीज की गई थी। इस फिल्म में अमिताभ बच्चन के साथ संजीव कपूर और शशि कपूर ने काम किया था। इस फिल्म का बजट अट्ठासी लाख रुपए का था और इस फिल्म ने उस वक्त दो करोड़ रुपए कमा लिए थे, जो कि आज की डेट में चालीस करोड़ रुपए के बराबर है। अग्निपथ। अग्निपथ एक एक्शन ड्रामा फिल्म है जो कि उन्नीस सौ नब्बे में रिलीज की गई थी। इस फिल्म में अमिताभ बच्चन के साथ मिथुन चक्रवर्ती ने काम किया था। इस फिल्म का बजट 28 करोड़ का था और इस फिल्म ने उस वक्त 10 करोड़ रुपए कमा लिए थे, जो कि आज की डेट में 75 करोड़ के बराबर है। मुकद्दर का सिकंदर। मुकद्दर का सिकंदर एक ड्रामा फिल्म है जो कि उन्नीस सौ अठहत्तर में रिलीज की गई थी। इस फिल्म में अमिताभ बच्चन के साथ विनोद खन्ना, राखी और रेखा ने काम किया था। इस फिल्म का बजट एक करोड़ रुपए का था। इस फिल्म ने उस वक्त सत्रह करोड़ रुपए कमा लिए थे, जो कि आज की डेट में तीन सौ अट्ठारह करोड़ के बराबर हैं। जंजीर। जंजीर एक क्राइम एक्शन फिल्म है जो कि उन्नीस सौ तिहत्तर में रिलीज की गई थी। इस फिल्म में अमिताभ बच्चन के साथ जया प्रदा और प्राण ने काम किया था। इस फिल्म ने उस वक्त सत्रह करोड़ रुपए कमा लिए थे, जो कि आज की डेट में तीन सौ अट्ठारह करोड़ के बराबर है। Amar Akbar Anthony. Amar Akbar Anthony action comedy film है जो कि उन्नीस सौ सतहत्तर में रिलीज की गई थी। इस फिल्म में अमिताभ बच्चन के साथ विनोद खन्ना और ऋषि कपूर ने काम किया था। इस फिल्म ने उस वक्त पंद्रह करोड़ रुपए कमा लिए थे, जो कि आज की डेट में तीन सौ उन्नीस करोड़ के बराबर हैं।
डॉन। डॉन एक क्राइम थ्रिलर फिल्म है जो कि 1978 में रिलीज की गई थी। इस फिल्म में अमिताभ बच्चन के साथ जीनत अमान और प्राण ने काम किया था। इस फिल्म का बजट 70 लाख रुपए का था और इस फिल्म ने उस वक्त 7 करोड़ रुपए कमा लिए थे, जो कि आज की डेट में 138 करोड़ के बराबर है। शोले। शोले एक एक्शन एडवेंचर फिल्म है जो कि 1975 में रिलीज की गई थी। इस फिल्म में अमिताभ बच्चन के साथ धर्मेंद्र, अमजद खान और संजीव कुमार ने काम किया था। इस फिल्म का बजट 3 करोड़ रुपए का था और इस फिल्म ने उस वक्त 15 करोड़ रुपए कमा लिए थे, जो कि आज की डेट में 300 करोड़ के बराबर है। दीवार। दीवार एक क्राइम ड्रामा फिल्म है जो कि 1975 में रिलीज की गई थी। इस फिल्म में अमिताभ बच्चन के साथ शशि कपूर और निरूपा रॉय ने काम किया था। इस फिल्म ने उस वक्त 7.5 करोड़ रुपए कमा लिए थे, जो कि आज की डेट में 150 करोड़ के बराबर है। तो ये हैं अमिताभ बच्चन की 10 बेहतरीन फिल्में। उम्मीद है आपने देखी होगी और अगर नहीं देखी तो आपको देखनी चाहिए।
Top list provider. Don't forget subscribe this channel for more latest videos.